आइफोन 14 रिव्यू आफ्टर फाइव मन्स लेट्स टॉक आइज यह है आइफोन 14 जो कि अभी पांच महीं ने पहले लॉंच हुआ है और आज फेबररी 2023 है तो भाई अगर आप यह वाला फोन लेने का सोच रहे तो यह वाला वीडियो पूरा देखना क्योंकि इस वीडियो यह वीडियो पसंदा है तो लाइक कर देना और चैनल सब्स्राइब कर देना ऐसे और वीडियो के लिए तो शुरुआत करते हैं इसकी प्राइजिंग से यह लॉंच हुआ था अराउंड 80,000 रुपीस के आसपास और आगर आज का रीट बता हूं तो अराउंड 72-73,000 देखने को मिल जाता है जो कि मैट टेक्ट्टर के साथ आता है पीछे के तरफ पे आपको ग्लॉसी ग्लास देखने को मिल जाता है एक एक रूंच और वन ग्राम सका वेट एक लिए लेकिन इतना जारा हलका भी नहीं है अगर आइपोन 12 से अपग्रेट कर रहे हो तो जरूर ये थोड़ा सा आपको भारी लग सकता है IP68 dust and water resistant है यानि कि इसको आप पानी के अंदर 6 मिटर तक दाल सकते हो for 30 minutes तो durability में top notch है, belt quality top notch है and water resistant भी अच्छा खासा मिलता है इसके चारों ही corners round मिल जाते हैं also ये flat edges offer करता है तो भाई design के मामने बहुत कमाल का है लेकर अगर इसको compare करें पिछले साल के iPhone 13 से तो भाई exactly same design है कुछ भी difference नहीं है इसमें design में आपको सिफ और फिफ एक difference देखने को मिलेगा जो की है इनके colors का iPhone 14 में आपको ये नया blue ये नया purple color देखने को मिल जाता है जो की differentiate कर सकता है iPhone 13 and 14 में से इस color के अलावा और कुछ भी difference नहीं है iPhone 13 and 14 exactly same है जिसमें आपको कोई भी fingerprint lock नहीं मिल रहा है यहाँ पे आपको face ID के sensors मिल जाते हैं जिसके विदेफे आपको बड़ी सी notch मिल रही है इसके लावा आपको stereo speakers मिल जाते हैं यानि की ऊपर और नीचे दोनों ही तरफ पे speakers मिल जाते हैं जो की अच्छे खासे लाओ गए तो चलो बढ़ते हैं अब next point की तरफ जो की है display यहाँ पे आपको 6.1 inches का Super Retina XDR display मिल जाता है जो की support करता है Dolby Vision को SDR 10 को and also क्योंकि यह एक OLED display है तो यहाँ पे आपको sharpness काफी अच्छी मिल जाती है and overall blacks काफी अच्छे deep black निखने को मिलते हैं इसमें आपको 800 nits की brightness मिल जाती है and 1200 nits की peak brightness मिल जाती है जब यार SDR content consume करते हो तो 1170 by 2532 के pixels मिल जाते हैं जिनके pixel density 460 ppi है ceramic shield वाला glass protection मिल जाता है और हाँ एक बड़ी सी notch मिल जाती है जिसके बारे हम पहले भी बात कर चुके हैं यह display brightness के मामले में color के मामले में काफी बैतरी ही नहीं है लेकिन इसका एक minus point है इसमें आपको 60 Hz का display मिल रहा है यानि 60 Hz refresh rate वाला display मिल रहा है जो कि भाई मेरे साब से काफी बड़ा minus point है भाई सामने वाला बंदा आपको 70,000 पर पे कर रहा है उसके बार उसको 60 Hz वाला display मिल रहा है जो कि मैं नहीं मानता कि यह value for money होता है भाई इस phone को अगर normal use करना चाहते हो जो कि आपको एक बड़ा सा minus point लग सकता है अगर आपको 60 Hz display और यह not चल सकता है तब तो भाई यह display top of the line है अराम से जा सकते हो इस display की तरफ अगर improvement की बात करो तो भाई यह same display है जो कि आपको iPhone 13 में देखने को मिलता है वहाँ और यहाँ आपको कोई भी difference नहीं देखने को मिलेगा अब बात कर लेते हैं इसकी chipset की इसमें आपको E15 bionic chip देखने को मिल जाती है जो कि एक 5 nanometer की chip है इसमें आपको 6 core CPU and 5 core GPU देखने को मिल जाता है जो कि आपको iPhone 13 Pro सीरीज में मिलता था यहाँ पर आपको कोई बड़ा ऐसा huge improvement नहीं मिलेगा iPhone 13 के comparison में बाकि अगर बात करें इसके power की तो भाई बहुत कमाल की power प्रोवाइड करता है आपको चाहे आप कितने भी heavy task कर लो heavy video editing कर लो बहुत कमाल तरीके से यह उसको handle कर सकता है इसमें आपको heating अगरा का issue भी नहीं देखने को मिलेगा काफी अची तरीकी से optimize किया गया है iPhone 14 के लिए यह वाला प्रोसेस है iPhone 13 के comparison में आपको power तो वही मिलने वाली है बस यहाँ पे आपको GPU का एक और जादा होने के वाज़े से GPU performance हलकी सी better मिल रही है अगर बात करूं gaming की तो भाई आप इसमें बहुत fluently gaming कर सकते हो iPhone 13 के comparison में मैं बोलूँगा कि यहाँ पे जादा है तो यहाँ पे आपको graphics और भी जादा better देखने को मिलेंगे honestly बताऊ तो iPhone 13 भी कहीं से भी कम नहीं है कि यह कितना slightly better है तो भाई इन शॉट मैं बोल सकता हूँ लगबग लगबग वही performance मिल रही है आपकी यहाँ पे 60 Hz का display है तो यहाँ पे कोई भी 90 fps का option नहीं है जो कि एक minus point हो चाता है इस display का तो भाई जितने भी लोग हैं जो कि 90 fps पे gaming करते हैं यहाँ पे आपके पस जीवाल option नहीं है इसके अलावा फोन के अगर बात करूँ heating वगरा का issue नहीं देखने को मिलेगा performance आपको top notch मिलने वाली है कोई भी lag वगरा देखने को नहीं मिलेगा इस वाले phone में आपके यह depend करता है आपके network के उपर अगर आपका network साही नहीं है तो हो सकता है इसमें आपको lag देखने को मिल सकता है also heating का issue भी तभी आता है जब आप अच्छे तरीके से अपनी battery charge नहीं कर रहे हो या फिर battery charging cycle का ध्यान नहीं दे रहे हो तो उस case में हो सकता है कि आपको heating का issue हो और एक चीज़ी चीज़ यह भी है कि weather का भी impact पड़ता है तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखके ही gaming करना है तो अगर मेरी battery health वाली वीडियो नहीं देखिए तो जा के उपर i button में क्लिक करके देख लेना उसमें मैंने काफी अच्छे तरीके से आपको बताया कि आपको कैसे manage करके रखनी है अपनी battery को तो भाई क्योंकि अब बात हो रही है battery की तो आप बात कर लेते हैं इसके battery की यहाँ पर आपको 3279 mAh की battery technique को मिल जाती है जो कि अगर Android से compare करोगे तो आप बहुत कम battery backup है लेकिन काफी अच्छे तरीके से optimize है A15 Bionic chip इसके लिए जिसके वज़े से काफी बैटर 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 देने वाला है आपको और अगर थोड़ा भी आप हेवी उस करते हो तो यह पूदे दिन के लिए तो आराम से चल जाएगा आपको रात को फिर से चार्ज करना पड़ेगा पड़ेगा पिस इस फोन को अगर आपने बहुत जारा कैमरा यूज किया हुआ है तो हो सकता है आपकी बैटरी काफी जल्दी ड्रेन हो जाए क्योंकि कामरा में काफी जारा बैटरी ले ले लेता है और अगर लगतार गेमिंग कर रहे हो वीडियो एडिटिंग कर रहे हो तो भी आपको हो सकता है कि बै एंगल लेंस है एंड उसरा अल्टावाइड एंगल लेंस है तो बाई अल्टावाइड एकल शॉर्ट भी काफी कमाल के ले लेता है और इसके तीनों ही लेंस में याने की दोनों पीछे वाले लेंस और इसके 12 Megapixel के फ्रेंड कैमरा में भी आपको नाइट मोड का विजिन देखी को मिल जाता है याने कि यह तीनों ही लिंचे नाइट मोड में काफी अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हैं यहां पर मैं आपको इनके कुछ कैमरा सेंपल्स दिखा देता हूं ताकि आपको आइडिया हो सके कि इस आपको आइडिया और सके कि कि इसका प्राइमरी लेंग्स पी दिखाता हूं कि इसका फ्रेंड कैमरा एंड यह भी शूट कर रहा है 4K 60fps पर यहां पे आप देख सकते हो कि अगर ब्लॉगिं और अखले देख रहे हो तो किता साही हो जाता है यह वर और मैं बता हूं तो 13 के कैमरा से slightly upgrade कर दिये गया है इनको कुछ एक चीज़ें आपको जारा extra मिल जाती है इसी के साथ साथ photonic engine मिल जाता है जो कि better night photos ले सकता है याने कि काफी अच्छे तरीके से उन photos को optimize करके आपको the best output provide करता है और इन दोनों ही lenses में आपको sensor shift की technology देखने को मिल जाती है अब यहा 13 में आप 1080p 30 fps तक कर सकते थे लेकिन इसमें आप 4K में 24 and 30 fps तक कर सकते हो इसके लबाद दूसरा advantage जो कि आपको इसमें देखने को मिल जाता है वो है action mode तो basically अगर आप running shots ले रहे हो किसी के पीछे एगदम भाग के भी shots ले रहे हो याने कि कोई एसा action shot shoot कर रहे हो तो वह यह इसका एक चोटा सा minus point ही है कि अगर आप पूरा project 4K में कर रहे हो तो यह भाई 4K में ना करके 2.8K में उसको compress कर देता है वो एक चोटा सा आपको minus point लग सकता है लेकिन 2.8K में कर रहे हो वो भी कोई कम resolution नहीं काफी अच्छा गासा output मिलेगा इसके लबाद दूसरा minus point इसमे इसको काफी जड़ा light की ज़रूद पढ़ती है तो आप outdoor में सुबह के वक्त में ही इसका use कर सकते हो इंडोर तो भूली जाओ इंडोर नहीं कर सकते है जब तक आपके पास काफी heavy lighting नहीं है तो इनके इन दोनों camera में तो आपको यह difference देखने को मिलता है इसके अलावा आपक फोकस का option देखने को मिल जा रहा है जाने कि अगर आप व्लॉगें वगरा करते हो फोटोस वगरा क्लिक करते हो तो आपको काफी better output मिलेगा as compared to iPhone 13 तो अगर आप ए content creator of front camera से shoot करते हो तो यह बहुत कमाल की बात हो जाती है क्योंकि यह आपके पास 4K 60fps का भी option मिल जाता है 13 मे इसमें भी मिल जाता है तो वह एक बहुत कमाल की बात हो जाती है यह तो था camera अब बात कर लेते हैं कुछ other features की जो कि आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं सबसे पहला है crash detection by chance अगर आपका car accident हो जाता है और आपका iPhone 14 आपके जेब में पढ़ा हुआ तो यह detect कर लेगा कि आ तो इस call कर सकते हो आप इसको बिना network के आप directly satellite के थुरू अपने emergency services को call कर सकते हो अगर आप किसी मुसीबद में फस चुके हो तो इसका minus point है कि यह सिफ अभी US and Canada में है उसके अलावा यह अभी service और कहीं पे भी नहीं है तो मैं इस वर feature को आज की इस वीडियो में तो जाड़ा रेकिंगों मिलेगी और जाड़ा बेंड्स को सपोर्ट कर रहा है तो डेफिनेटली आप और 5G performance मिलेगी चलो बात कर लेते हैं क्या इस वाले फोन को आपको अभी के वक्त में खरीदना चाहिए या फिर नहीं तो देखो इसके लिए गिनी तुनी दो तीन चीज ह जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए इस वाले फोन को लेने से पहले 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 पहला चीज अगर आपको action mode and 4K में cinematic mode चाहिए अगर आप content creation के लिए देख रहे हो movies वगरा बनाते हो तब तो यह आपके बहुत काम की चीज हो जाती है और content creators के लिए जारा better deal हो जाती है क इसके अलावा अगर मैं बताओं अगर आपका normal use है अगर आप इतना कुछ खाज यूज नहीं करते हो तो भाई इसको छोड़के आप iPhone 13 की तरफ जा सकते हो आप क्या रहा हूं 8-10,000 और और बच सकते हैं और 5G के कुछ bands आपको extra मिल ला है यह आप अपनी convenience के साब से देख सकते हो अगर आपको इतनी requirement है तो हाँ कर सकते हो update नहीं तो कोई इतनी जरूरी बात नहीं है और 13 के कंपरची में हलका सा आपको battery improvement भी देखने को मिल रहा है अगर आपके काम की चीज है तो upgrade कर सकते हो नहीं तो इसको छोड़के iPhone 13 की तरफ जाओ और अपने 8-10,000 रुपर बचा सकते हो वहां पर इस वीडियो में मैंने जो features आपको बताए अगर आपको additional features चाहिए तो नहीं तो 13 की तरफ जाओ पैसे भी आपके बच जाएंगे और मैं बोलूगा दोनों सेम ही है सिर्फ यह कुछ एक additional features आपको 14 में जादा मिल रहे हैं इसके अलवा लगभग लगभग पूरा जो फोन है वो सेम iPhone 13 ही है और अगर आप iPhone 13 और 14 का पूरा comparison देखना चाहते हो तो झाहते है